हाँ हाँ।
संसद बहुत दिनों से चलती नहीं है कि एक मुद्दा है अडानी का। यहाँ के लोगों में कुछ पता रहता है इस मुद्दों का, ऐसे मुद्दों का? किसी को कुछ नहीं पता रहता।
कुछ नहीं पता रहता।
सिलेंडर मिला है तो अब एक साल तक उल्टा सीधा सस्ता रहा भराए तब से वो पड़ा कूड़ा खा रहा है हम भरा ही नहीं पा रहे हैं पाँच बच्चे हैं हम कहाँ जिला ही नहीं पा रहे हैं मज़दूरी ख़त्म।
ये रस्सी से क्यों बाँध के रखा है? चुरा के ना ले जाए कोई?
हाँ पानी का इसमें ये टूट गया है।
तो चौपाई है, डोर गवार शूद्र पशु नारी, ये क्या मुद्दा है दलितों के बीच में?
ये मुद्दा बहुत भारी है लेकिन यदि अखिलेश इसके साथ खड़े रहेंगे तो।
तो आपके मन में उन उन पत्रकारों को, उन टीवी चैनल को लेके क्या बात आती है? बिल्कुल ईमानदारी से बताइए।
वो वो सर काफ़ी लोग ऐसे भी कहते हैं कि ये तो मोदी मीडिया है।
एक निजी क्षेत्र में आरक्षण का बड़ा मुद्दा है कि निजी, जिस तरह सरकार संपत्तियों को निजी क्षेत्र में भेज रही है, आरक्षण खत्म हो रहा है। क्या आरक्षण को लेकर दलितों में कोई बातचीत होती है?
नहीं बिल्कुल बातचीत होती है और आरक्षण दलित भाई हम लोग विरोध करते हैं उस चीज़ का सारे दलित जो पढ़े लिखे हैं वो विरोध करते हैं कि जो हमारा ये जो है निजीकरण कर रहे हैं आप इसमें हमको आरक्षण नहीं मिलेगा।
सरकार ने फैसला लिया है कि दलितों को अपनी जमीन बेचने का राइट दे दिया गया, अधिकार दे दिया गया है। ये दलितों के हित में नुकसान में है?
ये बहुत नुकसान में ये दलित नहीं भी देंगे तो भी जो पूरा वो बिल्डर्स हैं वो छीन लेंगे।
अग्निवीर आ गई है अब योजना,
अग्निवीर सर कुछ नहीं है, चार साल में क्या करेगा कोई? चार साल में तो ये होगा कि अगर कभी उसकी गलती से चार साल में शादी हो जाए, नहीं हो सकता चार साल में शादी भी नहीं हो पाएगी।
ये सरकार ने बना के दी है। ये देखिए इंडिया मार्ट टू हैंडपंप है, वो रस्सी से बंधा हुआ है। और ये जो लैट्रीन बनी हुई है, इसकी ईंटों की हालत देखिए। नमस्कार, मैं हूं sanjay sharma, आप देख रहे हैं 4PM News Network. यूँ तो हम लोग लखनऊ में अपने स्टूडियो में बैठ के बहुत ज्ञान बखारते रहते हैं कि इस जगह ये चल रहा है, इस जगह वो चल रहा है, यहाँ हालात ये हैं, यहाँ हालात वो हैं। लेकिन मुझको लगा कि अब वक्त आ गया है जब लगभग एक साल बचा है केंद्र के चुनाव को, तो ज़मीनी स्तर पर चलकर देखा जाए कि हकीकत क्या है।
जो सरकार वादा करती है, क्या वो वास्तव में वादे पूरे हो रहे हैं? जो सरकार कहती है कि किसानों की आय हमने दोगुनी हो कर दी है, तो चल के पूछा जाए किसानों से क्या उनकी आमदनी दोगुनी हो गई है? हमने सोचा चल के देखें कि क्या हर घर में पानी आ गया है, नल है, क्या शौचालय हैं, राशन मिल रहा है, मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, और उनकी परेशानी क्या है। क्या उनको गैस का सिलेंडर मिला है, सिलेंडर मिला है तो कितनी बार वो भरवा पाए हैं, महंगाई कितना बड़ा मुद्दा है। मैंने सोचा कि फील्ड में चल के देखा जाए। तो आज मैं लखनऊ से लगभग 30 किलोमीटर दूर आया हूँ। यहाँ के सांसद कौशल किशोर हैं, भारतीय जनता पार्टी के हैं। पहले कम्युनिस्ट पार्टी की विचारधारा के थे, फिर उनका हृदय परिवर्तन हुआ, फिर वो भारतीय जनता पार्टी में आ गए। विधायक राजेश्वर सिंह हैं, ईडी के बड़े अफसर थे, नौकरी छोड़ी और उसके बाद राजनीति में आए, इस इलाके के विधायक हैं। मैं जिस जगह खड़ा हूँ ये एक बड़ा ग्राम है, गांव है, करीब साढ़े चार हज़ार आबादी है इसकी, और छियालीस सौ छियालीस सौ परवर पश्चिम इस गांव का नाम है, साढ़े चार हज़ार वोट हैं और ये इसका मजरा है।
हाँ छियालीस सौ।
लगभग सात मजरे जोड़कर ये गांव बनता है। और जो ये मजरा है इसका नाम गढ़ी मवैया है। यहाँ पे लगभग साढ़े चार सौ वोट हैं और साढ़े चार सौ में लगभग सभी दलित जाति से आते हैं। इस दौर में एक बड़ी लड़ाई जो होने वाली है लोकसभा चुनाव में, वो पिछड़ी आबादी और दलित आबादी को अपनी तरफ लेने की है। तो जो क्या वादे किए जाते हैं दलितों से, वो वादे क्या हकीकत में आए हैं? मुझे लगा कि इस गांव के चयन में इन गांव के लोगों से बात करके मैं समझ पाऊंगा कि वास्तव में क्या ये वादे अखबारों और टीवी चैनलों तक सीमित हैं या हकीकत में यहाँ तक आए हैं। तो आप देख रहे होंगे मैंने बस आया और थोड़ी देर में सूचना दी तो मेरे साथ ये महिलाएं भी आके बैठी हैं, इनसे भी बातचीत करूंगा और ये पुरुष भी हैं और ये लोग बताएंगे मुझे कि हालात क्या हैं। दादा बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इतने सारे लोग आ गए मुझसे बात करने के लिए। कि नाम क्या है आपका?
सिया राम रावत।
सिया राम रावत, नाम ही बड़ा अच्छा है, राम राम तो आपके नाम में ही है। तो रावत जी बड़ा अच्छा सा गांव है ये आपका।
जी सर।
सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा, यहाँ पे साढ़े चार सौ के आसपास वोट हैं।
हाँ, मौर्या मजरा है और इसमें साढ़े चार सौ वोटर है।
और आपने बताया कि इसमें से अधिकांश दलित ही यहाँ रहते हैं, पासी सारे दलित रहते हैं।
सारे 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 दलित रहते हैं, सिर्फ एक सामान्य वर्ग है, एक घर, एक घर ठाकुर ठाकुर, बस सारे दलित हैं यहाँ।
कौन कौन है सामान वर्ग में? एक ठाकुर साहब हैं और सारे लोग दलित। बहुत बहुत अच्छा। हम ये जानना चाहते हैं, शुरुआत यहाँ से करते हैं, सरकार दावा करती है कि, कहती है अखबारों में या टीवी चैनलों में कि हमने दलितों के लिए बहुत काम किया है, किसानों के लिए बहुत काम किया है, आमदनी दोगुनी कर दी है।
हाँ।
क्या आप सहमत हैं कि ये बातें केवल अखबार टीवी चैनल में या हकीकत में आप लोगों की आमदनी दुगनी हो गई है?
नहीं, हकीकत में तो नहीं हुई है, नहीं हुई है।
नहीं हुई है।
जो सरकार कह रही वो कर ही नहीं रही, तो हम कैसे कहते हैं दुगनी हुई है? भाई
क्या पर, क्या चीज़ ऐसी है जो आप देखते होंगे कि टीवी पे तो बता रहा है कि ये काम हो गया, नेता कह रहे हैं हो गया, और आपको लगता है ये काम हुआ ही नहीं है?
सर, गांव का विकास खरंजे, आरसीसी और नालियों से होता है और साफ़ सफाई उसी से होती है। आज मेरे गांव में देख लिया जाए और आप लोग चारों तरफ इसका मतलब आप लीजिए वीडियो, कहीं पे कहीं कुछ कोई सफाई नहीं, गांव के घर के अंदर घूल लगे हुए हैं, नालियाँ बंद पड़ी हैं, पानी निकल नहीं रहा है। तो इसका क्या सरकार कर रही है? आप बताइए, क्या सरकार कर रही है, क्या देख रहा है यहाँ का प्रधान, क्या देख रहा है? हम क्या कहें आपको?
आप लोगों ने, आप लोगों ने कभी सरकार के अफसरों से शिकायत करी?
अरे शिकायत किससे हम करने जाए भाई? सरकार जब दे सुनती नहीं है, उसके आगे कुछ कदम नहीं उठा रही, तो हम उससे क्या कहें बताइए? यहाँ का प्रधान नहीं सुनता है, हैं? प्रधान आया मनमाने अपने जो जहाँ करना वो कर दिया।
कुछ और बड़े मुद्दे आपसे जानना चाहते हैं।
हाँ बता, पूछिए।
सरकार की दो तीन चीज़ें बड़ी महत्वपूर्ण है जो वो दावा करती है, उसने कर दिया।
हाँ पूछिए।
वो कहती है कि हमने दलितों के जीवन को बहुत ऊंचा कर दिया है, दलितों को हमने राशन दे दिया है, उनको मुफ्त में हम सिलेंडर देते हैं, उनको मकान देते हैं, उनको शौचालय बना दिए, उनके घर में पानी पहुंचा दिया। ये क्या हकीकत में है या ये केवल बातें हैं?
सर देखिए, सरकार ने सिलेंडर फ्री दे दिया, सिलेंडर दे दिया फ्री, लेकिन आज के समय में देख लीजिए, इस मौजूदा हालत में सिलेंडर का भाव क्या है? ग्यारह सौ चालीस रुपये हैं। क्या फ्री वो मिला है सिलेंडर? गरीब तो, किसान तो मरा जा रहा है, कैसे भरा सिलेंडर आप बताइए?
तो जो आप लोगों को सिलेंडर मिले हैं, क्या वो दोबारा भरवा पा रहे हैं आप लोग या खाली रखे हैं?
हाँ, अरे के पड़े रहते हैं, कोई जिसके पास पैसा व्यवस्था करके भरा भरा नहीं, वो रखे हैं लकड़ी करने में अपने बेचारे खाना बना के जीवन कर रहे हैं, निर्वाह कर रहे हैं।
गांव में क्या सबके सबको शौचालय मिले हैं?
शौचालय सबके हैं, और किसी को मिला है किसी को नहीं, हम नहीं कह सकते सबको है, ये हम नहीं कह सकते सबको मिले हैं, नहीं मिले हैं शौचालय हैं, ऐसी बात नहीं है।
अच्छा, सब आपके घरों में, आपके घरों में सबको टोटी से पानी आ गया?
नहीं आया,
पानी नहीं आया,
टंकी
अभी तक नहीं आया,
किन्हीं के
ही नहीं बनी
टोटी ही नहीं लगी, हाँ।
टोटी नहीं लगी है। सरकार दावा कर रही है हर घर नल योजना में हमने टोटी लगा दी, और जब ये राजधानी लखनऊ की बात है तो आप कह रहे हैं आपके घर में पानी नहीं आता टोटी।
अरे हमारे घर की बात में, मेरे गांव में नहीं है टोटी किसी का।
जाओ हइयो नल वो देखो वो पानी नहीं आवत।
किसी भी, किसी भी साढ़े चार सौ आबादी में आपका कहना है कि किसी के घर में भी टोटी पानी नहीं है, कुछ नहीं है।
हाँ, कुछ नहीं है। और जो जो इंडिया मार्का जो हैंडपम्प लगे हैं वो भी बिगड़े पड़े हैं, उनमें भी
हाँ,
वो देख लो जाओ रस्सी बांधे सामने रस्सी बांधे।
पानी नहीं दे रहे हैं।
ओहो, रस्सी बाँध के चल रहा है।
नहीं नहीं सामने वो।
वो सामने नल है, वो रस्सी बाँध के चल रहा है।
और इधर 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 देखो पानी नहीं देता। अब इधर भी एक नल लगा है उसे ये दस मिनट उसको चलाओ उसे ऐसे तो पानी चढ़ता है तो पानी ये सब निकल सरकार
तो ये ये जो ये तो आपको आपको लगता नहीं है कि ये जो अखबार वाले या टीवी टीवी है गाँव में कोई टेलीविज़न चलता है कहीं?
नहीं, टेलीविज़न तो हमारे यहाँ नहीं घर में टीवी लोगों के हैं।
देखते हैं। तो उसमें ये बड़ी बड़ी बातें आती होंगी तो लगता नहीं हो आप ये टीवी वाले तो झूठ बोल रहे हैं।
<laughs> अब हम क्या सर इसमें वो झूठ तो बोलते हैं क्या करें बताइए सर।
लगता नहीं लगता है। मैं ईमानदारी बताइए ईमानदारी बताइए। अच्छा आप बिल्कुल बिल्कुल हम बिल्कुल सामान्य तरीके से पूछना चाहते हैं।
हाँ
जब आप सुन के सोचते हो जैसे मेरे जैसे कोई पत्रकार है वो कह रहा होगा कि साहब सरकार ने इतना अच्छा काम कर दिया सबको घर दे दिए और आपको वहाँ दिखता नहीं है।
हाँ हाँ हाँ।
तो आपको क्या लगता है पत्रकारों के प्रति ईमानदारी से बताइए आज बिल्कुल बिल्कुल संकोच मत करिए कोई संकोच नहीं।
अब भाई अब हम क्या बता दें हम कुछ कह नहीं सकते।
देखिए आप आप इतनी बढ़िया बढ़िया बातें कर रहे हैं पत्रकारों के नाम पे आप क्यों नहीं कह रहे?
सर मैं कुछ नहीं कह सकता। मैं आ, आ, हम आप आपकी बुराई नहीं कर सकते हैं।
अब मेरी मत करिए मतलब जो भी मेरी जगह जो भी होगा।
नहीं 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 सर ऐसा नहीं
अच्छा मन में देखिए आप समझाएँगे नहीं तो दिल्ली वाले समझेंगे क्या? हम ये समझना चाहते हैं जो दिल्ली में बैठ के टीवी चैनल में बैठ के बताते रहते हैं सरकार की और हकीकत में मैं दलितों के गाँव में खड़ा हूँ वहाँ पे योजना है नहीं।
क्या
हम कोई बुरा नहीं मानेंगे बस ये बता दीजिए मन में क्या आता है उस समय?
मन में तो गुस्सा आती है।
गुस्सा आती है।
हाँ।
ये लगता है झूठ बोल रहा है आदमी।
ये सब झूठ बोल रहे हैं।
झूठ बोल
टीवी जो दिखा रहे हैं झूठ का दिखा रहे हैं। ये तो गुस्सा आता है भाई लेकिन करे तो क्या करे भाई इसमें?
लेकिन मुझे लेकिन एक बहुत कड़वी बात कहूँ मैं आपसे।
हाँ कड़ी कही।
सरकार सरकार को लगता है नेताओं को लगता है कि वो आपको दो वक्त की राशन दे देगी आप वोट दे दोगे उनको।
हाँ ये हाँ अब हम क्या बताएँ चौ
चौबीस में बताएँगे।
हैं?
चौबीस चौबीस में जो कुछ होगा वो होगा।
मतलब राशन का मुद्दे से वो बड़े खुश हैं।
हाँ। हाँ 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 खुश तो नहीं है जनता।
खुशी रहेगी? खुश नहीं है जनता।
खुश तो जनता नहीं है।
अच्छा हाँ।
राशन तो ज़रूर ले रही है नहीं खुश तो जनता नहीं है देखो।
अच्छा सबसे बड़ा खुश ना रहने का कारण क्या है?
हाँ। यही कारण है कि गाँव का विकास नहीं है गाँव गरीब जो महँगाई चरम सीमा पर है और जो है जो जनता तक पहुँचना चाहिए जो सरकार देती है वो जनता तक पहुँच नहीं पाता है। उसके बाद होता क्या है सरकार उस पर ध्यान नहीं देती। भाई हाँ?
अच्छा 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 देश में एक संसद होती है जहाँ पे कौशल किशोर जी गए हैं बैठते हैं आपको बढ़िया आदमी आपको जो जानकारी है।
हाँ हाँ बैठे। हाँ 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 हाँ।
कई दिनों से वहाँ पे संसद चल नहीं रही है कि अडानी अडानी आप लोग जानते हैं अडानी क्या है क्या वाला है कुछ जान नहीं पता आप लोगों को।
ये तो सर मुझे नहीं मालूम क्या है हमें नहीं पता ये सब।
मतलब वहाँ पे हल्ला मच रहा है और यहाँ पे अडानी क्या है पता ही नहीं आपको।
भाई हमें नहीं पता भाई देखो।
तो ये जो इनको ये
ये ये ये मैंने ये ये सुना है कि कोई बड़ा आदमी है पैसे वाला है ये क्या है क्या नहीं ये हमें नहीं ये हमसे नहीं मालूम ये हमें नहीं मालूम।
बस बाकी क्या है इससे मतलब उससे कोई इससे गाँव कोई मतलब नहीं है आपको है ना?
हाँ हाँ ये नहीं मालूम।
वहाँ पे संसद नहीं चल रही है आठ दिन तक देश हिला पड़ा है लेकिन इस दलित आबादी में पता ही नहीं किसी को आपसे ज़्यादा जागरूक कौन होगा पता नहीं। तो ये नेता क्यों हल्ला करते रहते हैं संसद चलने नहीं देते हैं एक मुद्दे पे? क्या लगता है आपको?
अब हम क्या बताऊँ सर क्यों नहीं चलने देते हैं?
आपके मन में क्या आता है?
पता नहीं क्यों नहीं चलने देते क्या नहीं देते हैं सर।
क्यों नहीं चलने देते? चलिए आपको बात करूँगा। आप बड़े आराम से बैठ के बातें सुन रहे हैं। नाम क्या है आपका? अरे आप डर क्यों रहे हो?
<laughs>
कोई अरे बैठे तो बैठे नाम नाम बता नाम।
राम सूरज हाँ।
राम सूरज जी ये जो है सिया राम जी रावत जी ने तो बहुत सारे गुस्से वाली बातें बता दी।
हाँ हाँ।
तो क्या वाकई में सरकार कोई काम नहीं कर रही है?
अब साहब कर तो रही मगर वैसे हिसाब से नहीं बिल्कुल बेकार कर रही। काहे बरे कि हरा छोड़ा दी तब रात भर गेहूँ वही गेहूँ तक और का और का अब
जानवर, आवारा पशु। लेकिन प्रधानमंत्री आए थे कानपुर में, उन्होंने कहा था चुनाव से पहले एक साल पहले कि हम एक योजना ला रहे हैं और जो जानवर है उसके गोबर से फैक्ट्री लग जाएगी, गोबर सब खत्म हो जाएगा,
नहीं साहब वो ख़त्म तो कर दे मगर उसके बाद जानवर तो नहीं जाए हटते।
जानवर नहीं हटते।
हाँ वो चीज़ और का
तो रात रात भर आप जाके फसल में बैठते। ये जो भैया बता रहे हैं सिया राम जी, राशन मिल रहा है
नहीं राशन तो मिल रहा साहब।
तो राशन से खुश होकर वोट लोग कर देते हैं गांव में, या कि ये बाकी समस्या भारी पड़ेंगी?
अब ये साहब सब क्या न पता कैसे खुश है कैसे नहीं खुश है।
आप खुश हो या नहीं हो?
नहीं हम खुश है जब सबको खुश है हम खुश है।
जो अगर सिया राम जी खुश तो आप खुश हो, बाकी लोग खुश तो आप खुश, आपका अपना मन क्या है?
सब जने अब हमारा मन जो सबका तो हमरो मन।
अच्छा, ये जो मैंने उनसे सवाल किया सिया राम जी से कि टीवी में लोग सब बढ़िया बढ़िया बातें करते हैं, आपको लगता है कि ये सब सच है?
हाँ कुछ सच्ची है कुछ गलतो है साहब।
कुछ गलत ज़्यादा क्या है, सच ज़्यादा बोलते हैं, गलत ज़्यादा बोलते हैं?
हाँ। अरे अब जैसे सिलेंडर हैं कहते हैं कि महँगाई बहुत तेज़ हुई चली जा रही हर चीज़ कोई सीमा ही नहीं महँगाई क्या है बढ़ते चली जा रही।
हाँ हाँ हाँ। सिलेंडर भरवाया दोबारा कभी मिलने के बाद?
नहीं हम तो वो लिए रे मोल मोल सिलेंडर मतलब करा रहे अलग तेने।
क्या लिए रहे? पहले कनेक्शन कराया था।
हाँ पाँच हज़ार
अच्छा अच्छा, फ्री वाला नहीं मिला आप।
तब मिला नहीं।
हाँ।
चलिए, आपका नाम क्या है महाराज जी? आपका कोट एक खड़े हो जाओ, आप तो खड़े हो जाओ। देखो आपसे आपका कोट इतना अच्छा है ना कि क्या नाम है आपका?
महेश चंद्र नाम है।
महेश चंद जी।
हाँ परवर पक्षी गाँव में रहते हैं सरोजनी नगर ब्लाक।
अच्छा अच्छा सर भैया महेश जी, कुछ सरकार से खुश हो नाराज हो?
<clears throat> जी। अब सरकार से हम खुश नाराज़ क्या बताएँ, हमारा एक बिस्वा ज़मीन तो मिल नहीं पा रही। तमाम कार कार्रवाई करते हैं, इतनी सारी ढेर कार्रवाई किया है, मुकदमे तमाम लगाए हैं, लेकिन आज तक नहीं मिल पा रही।
जमीन नहीं मिले
जहाँ नापने कोई अधिकारी आता है तो गाँव के एक दबंग उसको खेद देता है। और वो गाँव के दो आदमी और हैं, वो हमको दबा देते हैं, मारते हैं, गार दी देते हैं, एक बिस्वा ज़मीन नहीं मिल पा रही सर।
तो एक बताइए, गांव में ये कहा जाता है कि जो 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 दलित हैं उनकी तो सरकार बहुत सुनती है, उनके लिए बड़ी ज़मीनें दे रही है, उनको राशन, उनको सिलेंडर, उनको मकान, उनको पानी,
सिलेंडर मिला है तो अब एक साल तक उल्टा सीधा सस्ता रहा, भराए तब से वो पड़ा कूड़ा खा रहा है, हम भरा ही नहीं पा रहे हैं। पाँच बच्चे हैं, हम कहाँ जिला ही नहीं पा रहे हैं, मजदूरी ख़त्म। कहीं मिल गई मजदूरी कर लिया, उसी में बच्चे जिला रहे हैं बस। हमारे पास और ना ज़मीन है, ना घर है, ना कुछ नहीं है। मकान बनाने के लिए एक बिस्वा ज़मीन खरीदा था, वो मिल नहीं पा रही।
मकान बनाने के लिए ज़मीन मिल नहीं पा रही।
जी।
ये नेता, आपका कोट बड़ा अच्छा लग रहा है, लेकिन मुझे मतलब
अरे कोट कोई मिल गया साहब, मांगे मिल गया है तो पहन लिया है।
अच्छा लग रहा है, लेकिन आप अच्छे लग रहे हैं। अच्छा बताओ कि वहाँ पे जो है संसद में बड़ा हल्ला चल रहा है, अडानी अडानी, जानते हो अडानी का नाम सुन?
बस। जी जी। हम सर किसी को नहीं जानते हैं।
किसी को नहीं जानता। आपको ज़मीन मिल जाए बस यही है ना भैया। आप आप आइए भैया, आपसे बात नहीं ठीक है मिलेगी।
ज़मीन मिल जाए कुछ भी हो, अब क्या करें।
आप आइए दादा, आप आइए जरा, आपसे बात। क्या नाम क्या है आपका?
हमारा है मनोज, मैं फौज से रिटायर हूँ, सत्रह साल नौकरी करके।
अच्छा, अरे वाह, फौजी रहे, सत्रह साल नौकरी करी।
हाँ, नायक से अब देश वहाँ से अब आ गए हैं।
अच्छा बहुत बढ़िया, वेरी गुड, आपको सलाम करने वाले लोग हैं आप तो। कहाँ कहाँ आपने नौकरी करी?
हम सर पहले तो हैदराबाद में ट्रेनिंग किए, हैदराबाद से फिर आसाम गए, आसाम से उसके बाद आए देवलाली, देवलाली से फिर गए जम्मू, जम्मू से फिर आए पठानकोट, पठानकोट से आए रायवाला, रायवाला से फिर गए आसाम, आसाम से फिर आए अमृतसर, अमृतसर से फिर गए कारगिल।
अच्छा। अच्छा। अरे वाह। वाह। अरे वाह। वाह, बहुत। हाँ। अरे वाह। कारगिल, अरे वाह वाह, मैं मैं भी घूम के आया हूँ उस इलाके, बड़ा सुंदर, बड़ा बर्फ़ वाला इलाका है, बहुत बड़े।
हाँ कारगिल से हाँ कारगिल से मैं रिटायर हुआ हूँ।
सत्रह साल फौज की नौकरी, नाज नाज होता होगा देश को, देश को आप जैसे लोगों पर नाज होता है।
सत्रह साल फौज की नौकरी करके आया। हाँ।
अग्निवीर आ गई है अब योजना,
अग्निवीर सर कुछ नहीं है, चार साल में क्या करेगा कोई? चार साल में तो ये होगा कि अगर कभी उसकी गलती से चार साल में शादी हो जाए, नहीं हो सकता चार साल में शादी भी नहीं हो पाएगी। भाई नौकरी मेरी खुद की नौकरी आठ साल हो गई थी तब मैंने शादी किया, और चार साल में अगर नौकरी किया तो वो दो साल में कहीं शादी हो गई, एक दो बार वाइफ आएगी तब तक उसकी नौकरी छूट जाएगी, पेंशन भी नहीं बची, तो वो क्या करेगा?
तो ये क्यों लेकर आए अग्निवीर योजना, क्यों लेकर आए?
ये पता नहीं कौन कौन सा दिमाग लगा के कहाँ से ला रहे हैं, ऐसा कुछ ये इसमें कोई फ़ायदा नहीं है। कम से कम सरकार बहुत पहले ये सुनाई देता था कि फौज की केवल पेंशन छोड़ के बाकी जगह रख, मतलब हटा दिया जाएगा, फौज में पेंशन रहेगी। अब इन्होंने चार साल की नौकरी कर दिया, चार साल में उसमें पेंशन उसकी भी हटा दिया। अब हम लोग जैसे रिटायर हो गए तो कम से कम पेंशन तो मिल रही, उससे कम जीविका चल रहा है यहाँ, कुछ तो होगा। बाकी हमारे जैसे ग्राम सभा में मैं भी यहीं गांव का निवासी हूँ, कहने के लिए गौशाला बना हुआ है, जब कभी कोई वैसी योजना आती है तो दो चार जानवर इधर उधर से भगा के उसमें पहन दिया जाता है, बंद कर दिया जाता है। बाकी आज भी लोग रात रात भर टार्च लेके डंडा लेके खेतों में रखा रहे हैं, कोई जानवर आज भी छुट्टा है। हमारी ग्राम सभा में गौशाला बना हुआ है, गौशाला में इतनी ज़्यादा वो चल रहा है कि सब भूखे जानवर मर रहे हैं।
तो यहाँ पे जो हालात हैं, आपके इलाके के सांसद, आपके इलाके के विधायक आपसे पूछने नहीं आते, समस्या क्या है?
कोई नहीं पूछने आता सर, सब लोग सब अपने अपने कागज़ में ही पूछ रहे हैं, वही सब कर रहे हैं।
लेकिन नेता लोग खुश हो जाते हैं कि हम आएंगे चुनाव के टाइम में राशन देंगे और राशन के जरिए वोट मिल जाएगा।
वही तो चक्कर है, जनता इसी चक्कर में तो परेशान है, लेकिन जनता अभी तक क्या हो रहा वो समझ नहीं पा रही। अब जो पहले हम लोगों का ये सिस्टम था कि जो एससी वर्ग थी उसकी ज़मीन एससी ही ले सकता था, बैकवर्ड वगैरह कोई नहीं ले सकता था।
हम्म हम्म हम्म।
अब वो नियम भी हटा दिए, तो यही है कि बस
तो ये ये जो नियम हटाए, ये दलितों के फायदे के लिए या नुकसान के लिए?
इसमें तो नुकसान हो जाएगा। दलित क्योंकि दारू पीते हैं, कोई कुछ करता है, किसी को दिक्कत होगी, परेशानी होगी, सब ज़मीन बेच बेच के खा जाएंगे।
हम्म।
बड़े बड़े जो पूंजीपति हैं वो आज भी पूंजीपति बने रहेंगे।
आप इस इलाके के पढ़े लिखे हैं, फौज में काम करके आए, यहाँ रहते हैं। कौशल किशोर जी यहाँ बैठते हैं, संसद है वो, संसद बहुत दिनों से चलती नहीं है कि एक मुद्दा है अडानी का, यहाँ के लोगों में कुछ पता रहता है इस मुद्दों का, ऐसे मुद्दों का किसी को कुछ नहीं पता रहता।
हाँ हाँ। कुछ नहीं पता रहता, कोई देखना इतना ज़्यादा कहीं गलती से एक दिन कहीं थोड़ी सी बारिश हो जाती है, चार दिन लाइट नहीं आती, कहाँ से देखेंगे लोग?
तो वहाँ हल्ला चलता रहता है, यहाँ लोग अडानी को जानते ही नहीं है,
वो यहाँ लोग जान ही नहीं पाते ये क्या हो रहा है। वो तो सोचते हैं ऐसे लोग बस चिल्ला रहे हैं, कोई बता देता कि कि ऐसा कुछ हो रहा तो लोग परेशान होने लगते हैं, अरे यार भैया क्या बता गए वो, क्या कह रहे थे वो, एक दूसरे से।
चिल्ला रहे हैं। अच्छा ये देखिए, आप तो आप तो चूंकि फौज में रहे, पढ़े लिखे हैं, ये जो टीवी चैनल पे बैठ के आजकल तो सरकार ने सब टीवी चैनल, आपको तो पता ही है, सब उनकी तारीफ़ें करते रहते हैं। तो जो टीवी चैनल पे बैठ के बोलते हैं और यहाँ हकीकत में मैं इस गांव में खड़ा हूँ, दलितों के गांव में, यहाँ पे आप सब नाराज़ हैं, तो आपके मन में उन उन पत्रकारों को, उन टीवी चैनल को लेके क्या बात आती है? बिल्कुल ईमानदारी से बताइए।
वो वो सर काफ़ी लोग ऐसे भी कहते हैं कि ये तो मोदी मीडिया है, तो हम लोग वही समझते हैं कि ये तो खेली बस मोदी मीडिया है तो मोदी के चक्कर में सब लोग बड़ाई कर रहे हैं।
ये बात है यहाँ पे
है, कहते हैं लोग।
गांव में कहते हैं लोग, ये लोग कहते हैं कि ये मीडिया मोदी मीडिया है,
हाँ, ये कहते हैं मोदी मीडिया है, इस वजह से ये लोग केवल उनकी बड़ाई करते रहते हैं, जो हकीकत की बात वो दिखाते ही नहीं, दिखाते नहीं।
वो दिखाते नहीं। चलिए कुछ महिलाओं से भी बात करते, महिलाओं से भी बात करते हैं।
हाँ हाँ।
नाम बताइए, नाम क्या है आपका?
कुन्ना कुन्ना।
हम्म ना। कितने लोग हैं आपके घर में, कितने लोग रहते हैं?
अरे हम तो हम तीन जने ब्याह के बहुरिया एक बेटवा वो तो बाहर अपन है लखनऊ में।
तीन जने रहते हैं। अच्छा, आपको वृद्धावस्था पेंशन वेंशन कुछ मिलता है?
नहीं हमका भैया कुछ नहीं मिलता।
कुछ नहीं मिलता।
ना फिर सिलेंडरो नहीं हमका मिला।
सिलेंडर मिला? नहीं मिला। मकान मिला?
मकानो नहीं हमका मिला पर जरिया बिगड़ तो मकान बनाए ना।
घर में टोटी लगी, पानी आया?
रोटी नहीं लगी है रोटी वोटी मेरे घर में नहीं लगी है।
कुछ नहीं लगी। शौचालय मिला?
कुछ नहीं।
राशन तो मिलता होगा वैसे अम्मा।
राशन तो मिलत है खाली हमार मिला हमारे बहुरिया के मिल बेटवा के मिले बस।
तो अगर नेता आएंगे और नेता कहेंगे देखो हमने तुम्हें राशन दे दिया तो हमें वोट दे दो, तो दे दोगी वोट?
वोट कैसे जब जब हमका मिलते नहीं कुछ तो वोट कहाँ जाए।
तो वो कहेंगे हमने राशन दिया, राशन के लिए तो वोट दे दो।
अरे भैया वोट कहीं का दे जा वोट को न दे।
खुश हो सरकार से, नाराज़ हो?
हम तो सरकार से नहीं नाराज़ हैं प्रधान से नाराज़ हैं।
बस प्रधान से नाराज़। अच्छा, अगर प्रधान सरकार प्रधान के खिलाफ कुछ करते तो सरकार को वोट दे दोगी,
हम चाहे जो कुछ करें।
तो कुछ हो जाएगा। आप आपका नाम क्या है? बताइए बताइए बताइए, नाम क्या है आपका?
रामेश्वरी रामेश्वरी।
हम्म अच्छा, आपको आपको राशन मिलता है?
हाँ राशन मिलते हैं।
राशन मिलता है। घर में टोटी नल कुछ लगा है?
नहीं कुछ नहीं नहीं लगा।
कुछ नहीं लगा। सिलेंडर मिलता है?
सिलेंडर हाँ बहुरिया क्या रहा है।
भरवा पाते हो आप लोग?
परा रहती है भरवा नहीं मिलते।
पड़ा खाली पड़ा रहता है।
हाँ परा रहती।
मकान मिला है?
मकानों नहीं मिला।
शौचालय?
शौचालय मिला।
शौचालय मिला।
हाँ।
शौचालय ठीक बना है?
हाँ ठीक बना।
कच्चा पक्का तो नहीं है?
है तो कच्चा पक्का बना।
अच्छा, क्या लगता है आपको ये जो सरकार चलती है आप लोगों के लिए बातें करती है, आप लोग सब दलित जाति के लोग हो यहाँ पे, काम पूरा हो पाता है? काम कुछ करते हैं?
काम कुछ नहीं का लड़का विकलांग है।
आपका?
हाँ।
आपको कोई पेंशन, वृद्धावस्था पेंशन वगैरह कुछ?
पेंशन नहीं पावते।
पेंशन नहीं पाती हैं।
हाँ हाँ।
आपका नाम क्या माँ?
हमार नाम श्यामा।
श्यामा जी, आपको, आपका घर भी यहीं है?
आप घर में हम हन एक लड़का है बहुरिया है।
यही यही लड़के बहुत।
हाँ।
आपके, आपको कुछ राशन तो मिलता होगा ना?
राशन तो मिलत है।
मकान बनाने को पैसा मिला?
कुछ नहीं मिला। पैसा सिलेंडर तो मिला है।
सिलेंडर मिला? भरवा पाई दोबारा?
हाँ भरावा गवा रहा मगर परो भराव जात।
ऐसे ही पड़ा हुआ है महंगाई के कारण।
हाँ और का महँगाई का कुछ नहीं।
घर में, घर में कहीं नल वल लगा है? नहीं लगा, कोई योजना नहीं है।
हाँ कोई वजन न घर द्वार।
आप किसी इनमें से किसी के घर में भी कोई नल वगैरह नहीं लगा?
हाँ
नहीं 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 नहीं
क्या अच्छा परेशानी क्या आती है आप लोगों के सामने सबसे बड़ी पर...
हमारे घर में खाली शौचालय है।
हम्म
परेशानी सबे का है।
घर तो हम बिगाड़ के थोड़ा एक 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 कमरा लड़कन के बनवाए हैं।
क्या बनना है? तो सबसे बड़ी परेशानी आप लोगों का है क्या इस समय? क्या आपको क्या परेशानी महसूस होती है?
अब अब का कौन समस्या बताई बहुत ही है। अब अब सबसे अलग न हमका कहूँ रहे के ठौर और न न मकान है हमारे।
ये देखिए, एक सबसे बड़ी महिलाएं हैं गांव की, बुजुर्ग महिलाएं हैं, बहुत उम्र है, लेकिन इस आबादी में भी लोग कह रहे हैं ना तो इनको पेंशन मिले, हजारों करोड़ की योजनाएं, हर घर नल, ये कह रही हैं इनके किसी के घर में नल नहीं है, टोटी नहीं है। और ये राजधानी लखनऊ का इलाका है जहाँ पे मुख्यमंत्री बैठते हैं, जहाँ पे चीफ सेक्रेटरी बैठे हैं, पूरी सरकार बैठती है, वो जिला है। उस ज़िले में लखनऊ से राजधानी से 30 किलोमीटर दूर मैं आया हूँ, इस महिलाओं के पास में बैठा हुआ हूँ। राशन की भी समस्या है, महिला कह रही हैं कि उनको तो मिलता है लेकिन उनके पति को नहीं मिलता। अब आप कल्पना करिए, आप ये राजधानी लखनऊ में हाल है तो दूर दराज के इलाके जहाँ तक आवाज़ भी नहीं पहुँचती कि उनका इलाके में हाल क्या होगा।
पाँच किलो मिलत है।
तो ये, ये एक बड़ी विडंबना है, पूरा मजरा दलितों का है। और मैं इस खास तौर से ये देखने आया कि ये आबादी की जो बड़ी-बड़ी बातें की जाती हैं, क्या वो हकीकत में पूरी होती हैं? कुछ और लोगों से भी चलिए बात करते हैं। सिया राम जी, ये नल है, India mart to hand pump, बड़ा अच्छा पहले हुआ करता था, पानी लोग इसी पीते हैं, है ना, पानी बहुत बढ़िया है।
हाँ हाँ। बहुत बढ़िया पानी देता है हाँ बहुत बढ़िया पानी आता है।
आजकल के पानी तो कहीं ये रस्सी देके बांध के रखा है, चुरा के ना ले जाए कोई।
हाँ। हाँ पानी का इसमें ये टूट गया है तो बोरी वोरी लपेट करके जब मतलब गैस बन जाएगी, पानी बाहर निकलने लगता है जब निकालते हैं तो इसीलिए बाँध दिया इसको घुमा करके।
तो ये इसको अगर आप ब्लॉक में जाके ये शिकायत कर देते कि हमारा India mart to hand pump खराब है तो ठीक नहीं होता। ये इधर देखिए, इधर देखिए, इसमें तो बड़ी मुश्किल से पानी आ रहा है।
हाँ देखिए।
ये तो इंडिया मार्ट तो बड़ा बहुत बढ़िया पानी आता था। एक बात बताइए, ये नाम इधर आइए,
हाँ सर। हाँ जी। सही है सर।
ये जो पानी है, हाँ हाँ सांस ले रहा है, सांस ले रहा है, सांस ले रहा है।
देखिए सांस ले रहा। ले रहा?
एक बताइए, ये पानी जो है आपने इसे बोरी में बांध रखा है, इधर टूटा हुआ ऐसी गंदगी गंदगी भी सब नीचे जा रही होगी, है ना, नीचे आएगी क्योंकि बोरिंग बहुत नीचे तक होगा।
नहीं नहीं गंदगी तो नहीं जाती है। हाँ बोरिंग नीचे है।
लेकिन ये ये गांव में ऐसे कितने इंडिया मार्ट टू हैंडपंप लगे हैं
करीब दस बारह तो होंगे ही पूरे गांव में।
और कित और कितने चल रहे हैं? सब में ऐसी रस्सी बंधी हुई है।
किसी में पाइप अंदर से छन गई है तो पानी नहीं देता है। आ, किसी में जो है टूट गया तो बोरी बांधी जाती है कोई बेकार पड़े हैं इसी तरीके से सब चल रहे हैं।
दादा क्या नाम क्या है आपका?
हमारा बीरबल नाम सर।
बीरबल, बड़ा बड़े अकबर, अकबर बीरबल,
हम्म।
हाँ
बड़ी बड़ी कहानी पढ़ी आपने अकबर बीरबल वाली। बीरबल तो बड़ा होशियार था, आप भी इतने होशियार हो?
अरे हम साहब इतना होशियार नहीं हैं, जब पढ़े लिखे नहीं कहाँ से होशियार है जी।
नहीं, ऐसा नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है कि पढ़ा लिखा ही आदमी होशियार होता है, कभी कभी बिना पढ़ा लिखा भी आदमी होशियार होता है।
हाँ।
मुझे बताइए कि ये जो है सरकार ने एक योजना, आपने नाम सुना होगा, हर घर नल, तो उसमें तो ये था कि हम हर घर पे टोटी का पानी दे देंगे, लेकिन यहाँ के इंडिया मार्ट टू जो हैं, ये इंडिया मार्ट टू पे पानी नहीं आ रहा है आपके गाँव।
हम्म। साहब कायदे से जब बनवाई है ना मिस्त्री ना भेजिए तो कैसे बन जाए? सरकार तो बनवाए ही ना, ये सब प्रधान के हाथ में होते हैं। हाँ।
क्या ये क्या बातें हैं? क्योंकि हमको तो लगता था कि टीवी चैनल की बातें सुन सुनकर हमको लगता था कि दलितों के लिए तो बहुत सारी योजनाएं चलाई जा रही हैं।
हाँ।
का
हियाँ साहब कौन योजना नहीं है, कौन योजना? लैटरिन जाओ कहीं की मिली, जाओ पीला गुम्मा सब लगा साला लात मार दे गिर जाए।
जब पीला गुम्मा लगवा दें पीला गुम्मा
ये कौन
आइए जरा, आइए
लगवा दें।
लेटरिन है?
देखिए देखिए सर देखिए।
आइए जरा देखिए, ये ये लैट्रीन है,
है ये लैट्रिन है देखिए।
देखो लेटरिन है।
ये सरकार ने बना के दी है।
हाँ सरकार जैसे मोदी।
ये देखिए इंडिया मार्ट टू हैंडपंप है, वो रस्सी से बंधा हुआ है। और ये जो लैट्रीन बनी हुई है, इसकी ईंटों की हालत देखिए। अभी हमने रिपोर्ट करी थी, सीतापुर में kshitiz गया था रिपोर्ट करने के लिए कि वहाँ पे एक शौचालय की इसी हालत का शौचालय बना था, वो शौचालय गिर गया और बच्चे की मौत हो गई। ये सरकार की योजनाएं हैं। हर घर नल योजना में पानी देना था, टोटी देना था। गांव के दलित आबादी में मैं खड़ा हूँ, कहीं पानी नहीं है। इंडिया मार्ट टू हैंडपम्प मैंने देखा, वो रस्सी से बंधा हुआ चल रहा है। शौचालय की हालत ये देखी, दरवाज़ा अपने आप खुलता है, ये तो सब टीन वीन सब टूटी हुई है।
सब टीन है, सब टूटा है फूटा है सब ये।
दादा एक बात बताइए मुझे, एक बात बताइए मुझे, ये जो ये जो योजनाओं की बड़ी बड़ी बातें होती हैं, तो क्या ये सिर्फ बातें हैं?
हाँ सर। हाँ। बता है हैं साहब, और यहाँ का होत है? कुछ नहीं होत है।
अब हमका लैटरिन मिली और छः हज़ार रुपया दिहिन और छः हज़ार में बाहर लेना और गए तो कहें बनवाओ तो कम छः हज़ार में कहाँ लैटरिन बन जाई?
हम्म। इसके अलावा गैस सिलेंडर,
क्या करिए? गैस सिलेंडर साहब है हम खरीदे रहन अपने हाथ। और जो कहें ये मोदी वाला दो तो कहें तुम्हें घर में है तुमका ना मिली।
आप विकलांग हो, एक सरकार की स्कीम आती है विकलांग योजना,
हाँ। कोई न बैटरी रिक्शा मिला कोई चीज़ नहीं मिला ऐसे खाली घूमे पैदल पैदल लाठी थी।
आपको कोई आपने अप्लाई किया बैटरी रिक्शा या किसी की?
कई कई चक्कर किया हर जगह गए उधर कहूँ नहीं काम हुआ। कोई सुनता ही नहीं हमारी पर बात है कोई। और सबका हर बिला के मतलब बैटरी रिक्शा भी बट रहा है सब चीज़ बट रहा है।
आपको नहीं मिला।
हाँ हाँ ना प्रधान ना कोई।
बीरबल जी, मुझे बिल्कुल एक बात
हाँ
और गाँव की स्थिति देख लो नाली खड़ंजा सब बर्बाद पड़े कोई।
समझना, एक बात समझना चाहता हूँ मैं। हाँ वो मैं देख ही रहा हूँ नाली कितनी गंदगी में है।
सब सब लैटरिन कॉलोनी सब बंद।
मैं एक चीज़ एक चीज़ समझना चाहता हूँ बीरबल जी,
हाँ
नेता बड़े खुश हो जाते हैं, उनको लगता है कि हम राशन दे रहे हैं और ये हमको वोट दे देंगे।
वोट दे देंगे।
हाँ।
ये बात सही
हम्म हम्म हाँ
ये बात हम भी कहीं, हम पत्रकार हैं, हम जाते हैं तो जो बड़ी बड़ी चर्चाएं होती है तो लोग कहते हैं अरे अरे कहीं कहीं कोई समस्या नहीं है, राशन मिल रहा है ना,
भीड़ आराम
वह वही हम तो खुश हैं।
राशन में वोट दे देंगे।
वही हम तो खुद
और कुछ नेता कहते हैं, कुछ नेता कहते हैं चुनाव आने दो, हम रात में बस केवल शराब बंटवा देंगे और दलित वोट हमें दे दे।
हाँ खुश वही में बस बस वाटर मिल गए। हाँ मिल जाएगी।
हाँ वह
क्या अच्छा, लेकिन क्या ये अच्छा ये हकीकत है क्या नहीं है?
ये हकीकत है
है सर
है
हकीकत है।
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 तो इस तो नेता आपका काम क्यों करे? जब आप रात
हाँ।
हाँ
को शराब में वोट दे दोगे, आप आप
हाँ।
हाँ यही हमारे लिए
शराब पी के वोट दे दोगे, आप राशन पे, तो फिर आपको आपका काम क्यों करे?
राशन में दे दोगे। क्यों करे भाई? क्यों करें?
आप बताओ ना क्यों करे?
नहीं वो सही बात आपकी जो कहना आपका वो सही है।
सही बात।
और प्रधानी में यही होता है।
ऐसे हर चुनाव में, हर चुनाव तो
ये प्रधान में हाँ।
खाना बरसा का कहें सर
लेकिन लेकिन मुझे बताओ, लेकिन मुझे बताओ 2024 पास में आ गया, एक साल बचे हैं, क्या इस बार भी यही होगा?
हम्म।
क्या?
इस बार भी ऐसे ही होगा, शराब मिल जाएगी?
इस बार नहीं होगा साहब। इस बार नहीं होगा चाहे राशन दिए चाहे ना दिए सरकार।
इस बार नहीं होगा।
हम नहीं होगा।
कारण क्या, क्यों नहीं होगा? इस बार क्यों होगा?
कारण क्या जनता समझ इनकी चालें?
बस हम जनता
चालें इनकी जो चल समझ तो वोट नहीं देगी।
वोट नहीं देंगे हम
इधर हम नाली पाली सब जमे पड़ी है।
इस बार
देख लीजिए आपके सामने
या
इस बार इस
क्या है।
लात मार सब नाली अलग हो जाई
बार इस बार इस बार इस बार आपको क्या लग रहा है कि क्या चाले समझ
कुछ होगा।
तब तो काम वोट मिलेगी नहीं वोट नहीं देंगे।
इस इलेक्शन में कुछ होगा। मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूँ।
तो योगी आओ
कुछ होगा इस इलेक्शन,
हाँ होगा।
चाहे मोदी वोट नहीं मिलेगी।
सन चौबीस वाले इलेक्शन में।
कुछ होगा, क्या होगा?
हाँ जो होगा जो होगा वो होगा, आपके सामने आएगा। हम हम ये नहीं बताएँगे क्या होगा, लेकिन होगा कुछ।
तब भी क्या होगा ये बताएंगे, लेकिन बदलाव होगा, कुछ होगा, बदलाव होगा।
मेरी आत्मा कह रहे कुछ होगा, बदलाव होगा। हाँ।
बीरबल भाई, सिया राम जी कह रहे हैं कि बदलाव होगा,
हाँ सर। हाँ यह चाहिए मांगते हैं तो यह हुई।
बदलाव होगा।
हाँ।
सिया राम जी एक बात, एक मुद्दा, सिया राम जी इधर आइए, इधर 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 आइए, एक आप आपसे बात करके बड़ा मजा आ रहा है मुझे।
हाँ sir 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 ji sir ji sir जी, आप खूब बात करिए, हम खूब बात करेंगे आपसे।
एक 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 मुद्दा, एक मुद्दा और बड़ा उछरा, आपका तो नाम ही सिया राम है, आप रामचरित मानस ही पढ़ते होंगे।
जी सर।
एक एक विवाद आ रहा है उसमें कि रामचरित मानस का एक दोहा है, ढोर गवार शूद्र पशु नारी जे सब ताड़न के है अधिकारी, सकल ताड़ना के अधिकारी।
सकल ताड़ना की आधिकारी
हाँ, इस दोहे को लेकर विवाद हो रहा है।
और विवाद इसमें होना भी चाहिए, क्योंकि ये दोहा गलत बनाया गया है, गलत लिखा गया है रामचरितमानस में।
मैं कह रहा हूँ, ढोल गंवार ढोल गंवार, ढोल को आपने गंवार, इंद्र पशु नारी, सकल ताना, ये सब जो है बेकार है, है ना?
आप कह रहे हैं। हम्म। हाँ। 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 ये देख
क्यों ऐसा, क्यों ऐसा लिखा गया, क्यों ऐसा लिखा गया?
तो
ये सब बेकार है तो बेकार उनको हटाइए।
आप
और इस पर विवाद चल रहा है, कोर्ट तक शायद पहुँच, पहुँचने वाला है या पहुँच गया होगा, हैं?
हाँ। हाँ हाँ। अभी पहुंचा नहीं है। हम्म।
लेकिन ये जो शब्द लिखा गया, ये जो चौपाई लिखी गई है, ये रामचरित मानस में गलत लिखी गई है।
ये अब चर्चा का विषय है।
चर्चा का विषय चल रहा है,
देखिए, आप चूंकि इस पूरे दलित समुदाय में साढ़े चार सौ की बजरे में आप सबसे मुखर होकर मुझसे बात कर रहे हैं, मैं ये समझने की कोशिश कर रहा हूँ। भारतीय जनता पार्टी खासतौर से विधानसभा में बैठ के नेताओं ने कहा, मुख्यमंत्री जी ने कहा कि दलित लोग भी बड़ी संख्या में रामायण का पाठ करते हैं और ये इस तरह इस विवाद पे कहना बड़ा गलत है। तो आप मानते हैं कि ये दोहा रामचरितमानस से हटना चाहिए?
हटना चाहिए।
ये आपके जो आपके जितने लोग हैं, परिवार के लोग हैं, वो इस पे विमर्श करते हैं, बातचीत करते हैं कि हटना चाहिए?
करते हैं लोग और कर रहे हैं।
आप लोग इस दोहे के बावजूद भी रामचरितमानस पढ़ते हैं?
अरे हम बचपन से ही पढ़ रहे हैं, ऐसी बात नहीं है कि हम कोई हम कोई बुराई नहीं कर रहे हैं, धर्म किसी धर्म की हम बुराई नहीं करते हैं, लेकिन जहाँ पे जो गलत है वो गलत है, उसकी तो हम बुराई करेंगे ही, कहेंगे उसको।
पढ़े तो आपको ये दोहा, तो आपको ये दोहा तब खराब लगता था? हाँ, धर्म की बुराई नहीं कर रहे। तो आप जब पढ़ते थे, पहले पढ़ते थे, तो ये बात, ये बात पिछड़ों में और दलितों में चर्चा का विषय है, ये विषय है, नाराजगी है।
हाँ वैसे है, हाँ है,
तो आपका मांग है कि इस दोहे को हटना चाहिए।
हटना चाहिए।
इस बीच में आइए कुछ और लोगों से बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि क्या है माहौल। तो हम जिस गांव में हैं तो हमारे साथ डॉक्टर आर डी रावत हैं। इस इलाके में बड़े प्रसिद्ध हैं, होम्योपैथिक के डॉक्टर हैं, सामाजिक रूप से बहुत जागरूक रहते हैं, इस इलाके की समस्या को उठाते रहते हैं, अफसरों तक भेजते रहते हैं और इस इलाके की सामाजिक संरचना, राजनीतिक संरचना, इसको लेके बहुत जागरूक रहते हैं। तो आज हम इनसे भी बात करते हैं। डॉक्टर साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
हाँ, मैं जिस मजरे में आया हूँ, ये मैंने ख़ास तौर से आज आ, सोचा था कि मैं आज चल के देखूँ कि हालात क्या हैं। पहली बार मैं एक दलित मजरे में आया हूँ, लेकिन यहाँ की परेशानियाँ देख के तो मैं बड़ा हैरान हूँ। वो लोग कह रहे हैं कि जो योजनाएं हैं सरकार जिनको टीवी चैनलों पर देखती है वो यहाँ दिख नहीं रही हैं।
हाँ, बात तो सही है साहब, बिल्कुल नहीं दिख रही। वास्तव में होता यह है कि वहाँ से योजनाएं ज़रूर इम्प्लीमेंटेशन कर देती हैं, लेकिन यहाँ के जो तहसील और ब्लॉक, यहाँ के जो जितने भी कर्मचारी हैं वो उसमें से जो है यहाँ का पूरा का पूरा मामला जो है नीचे तक लाने नहीं देते हैं वो लोग।
मतलब आपका कहना है ये जो सरकारी सिस्टम है, ये सरकारी सिस्टम हावी हो जाता है।
हाँ, सिस्टम हावी है और ये सिस्टम से हम लोगों ने कम से कम आंदोलन के ज़रिए और मिल मिलाने के ज़रिए, यानी चाहे कोई समस्या हो, चाहे गौशाला की समस्या हो, चाहे राशन की समस्या हो, तो अभी एक ऑर्डर हुआ था डीएम साहब की तरफ से कि जितने एसडीएम और बीडीओ हैं उनको जो है आदेश दिया था कि जितने राशन कार्ड गलत बन गए हैं, मतलब इतने ज़्यादा गलत राशन कार्ड बन गए हैं कि उनसे जो है जो जिनको वास्तव में मिलना चाहिए था उनका हक मारा जा रहा है। तो एक उन्होंने आर्डर निकाला, आर्डर निकाल के कहा कि देखिए ऐसा करें कि पात्र और अपात्रों की सूची बनाइए। तो अभी चार महीने पहले मैंने बीडीओ साहब से जो है पूजा सिंह से मैंने उनसे कहा कि जो है आप इसकी जो है इम्प्लीमेंटेशन कराइए, तो उन्होंने कहा ठीक है कराती हूँ। अभी तो दस दिन पहले मैं गया तो कहना अभी वो तो हो ही नहीं पाया, वो तो कोई करने पे तैयार ही नहीं।
मतलब ये कि जो स्थितियाँ हैं, परिस्थितियाँ हैं, वो गांव के हकीकत में बहुत ख़राब हैं इस इलाके।
बहुत ख़राब है।
दूसरा, मैं डॉक्टर साहब पढ़े लिखे इंसान हैं, मैं ये जानने की कोशिश करता हूँ कि जो आम व्यक्ति है यहाँ पे, चूँकि बहुत सारे लोग ऐसे मिले जो पढ़े लिखे नहीं हैं, लेकिन आजकल के दौर में आदमी के हाथ में मोबाइल है, YouTube चलाते हैं सब, टीवी भी अगर हैं तो देखते हैं वो लोग। ये जो बड़ी बड़ी बातें होती हैं कि हमने किसानों की आमदनी दुगनी कर दी, हमने दलितों के उत्थान के लिए बहुत बड़े काम कर दिए, दलितों की ज़िंदगी बदल दी, क्या इसको लेकर यहाँ के इस मजरे में, इस दलित समुदाय में क्या संदेश है? ये बातें अगर नहीं हो पा रही हैं तो गुस्सा, रिएक्शन आता है?
नहीं, बिल्कुल रिएक्शन आता है। जैसे कि आपने देखा होगा, यहाँ आपने बातचीत की होगी, सारे लोग अपना गुस्सा प्रकट कर रहे हैं, कोई तो नहीं कह रहा कि नहीं हमारे लिए ठीक हो रहा है।
हाँ हाँ।
कोई कहे वो तो बताइए, आप तो देखे हैं, कोई तो नहीं कह रहा, और कोई क्या हम भी नहीं करेंगे।
लेकिन कोई भी नहीं कह रहा। लेकिन डॉक्टर साहब मैं बताऊं आपको, मैं दिल्ली के मेरे पत्रकार साथी या राजनेता, उन सब का मानना है कि गुस्सा वगैरह सब अपनी जगह है, लेकिन जब वोट वाली बात आएगी तो जो मुफ्त का राशन मिल रहा है उससे दलित वोट मिल जाएंगे।
ये कहीं तक तो बात सही है, कहीं तक तो जो है ये बात सही है कि जो राशन का प्रभाव है वो अभी भी कम से कम जो है बरकरार, लेकिन कुछ समस्याएं ये आ रही हैं कि जितना हमको देते नहीं हैं उतना तो हमारा जो है खेत से जानवर खिला ले रहे हैं। तो ये भी एक जो है मुद्दा जोर पकड़ रहा है कि मान लीजिए पाँच किलो हमको दे रहे हैं तो हमारा पचास किलो जो है जानवर खाए ले रहे हैं, तो बात तो वो गड़बड़ हुई जा रही है।
अच्छा डॉक्टर साहब, महंगाई जैसे मुद्दे गांव में काम कर रहे हैं?
हाँ बिल्कुल काम कर रहे हैं, बिल्कुल काम कर रहे हैं। महंगाई से आदमी परेशान है।
अधिकतर लोगों ने बताया कि सिलेंडर तो मिल गया लेकिन दोबारा भरवा नहीं पाए वो।
हाँ, नहीं भरवा पाते हैं, नहीं भरवा पाते हैं, क्या करें भाई। अभी आप ये देखिए कि मनरेगा का जो पैसा है वो जहाँ पे आधा कर दिया इन्होंने, मानव दिवस आधे कर दिए इन्होंने। अड़तालीस पर सौ दिन का मिलता था लेकिन अब अड़तालीस दिन का मिल रहा, वो भी मनरेगा में जो है मिल नहीं रहा तीन तीन महीने। कहाँ से सिलेंडर भरवा लेंगे? मनरेगा वाले ही नहीं भरवा पा रहे हैं भाई।
बात तो ये
डॉक्टर साहब, मेरे लिए एक और बड़ी हैरानी की बात थी कि संसद चलाने में सांसद, हमारे सांसद जी जहाँ बैठते हैं, संसद चलाने में हर मिनट पे लाखों रुपए खर्च होते हैं, मेरे आपके टैक्स का पैसा है वो, और सदन चल नहीं पा रहा क्योंकि अडानी अडानी। और मैं जितने गांव में जितने पूछ रहा हूँ वो उनमें से सब, लगभग सभी ने कहा कि वो जानती नहीं अडानी कौन है।
जी, अडानी को यहाँ जो है जो निचले स्तर पे हैं उनका जो है फ्लो यहाँ पे है नहीं, उनका कोई जो है उसका ज्ञान नहीं है।
ज्ञान नहीं, ज्ञान नहीं।
लेकिन हम जैसे लोगों को जो है
पढ़े लिखे लोगों में है। और जो, लेकिन मुझे बताइए कि जो वोटर है, जो मूल वोटर है, वहां तक जो बात पहुंच नहीं पा रही है, उस मुद्दे को लेकर संसद इतने दिनों से ठप है।
वो उनका राजनीतिक सिस्टम है, उन लोगों का जो है अपना राजनीतिक सिस्टम है। अच्छा, वो राजनीतिक सिस्टम बनावेंगे नहीं तो उसी मुद्दे को लेकर तो वो ज़मीन में आएंगे ना। भविष्य में जब वहाँ कोई मुद्दा क्रिएट करेंगे तभी वो ज़मीन में आएंगे।
अच्छा, एक चीज़ और बताइए, आप तो पॉलिटिकल बहुत जागरूक हैं, उत्तर प्रदेश के जो हालात हैं, उत्तर प्रदेश के हालात में भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला किससे होगा? दलित, दलित वोट का रुझान किधर होगा? बीजेपी पे, मायावती पे, कांग्रेस पे या अखिलेश पे?
नहीं, देखो ऐसा है कि यहाँ मायावती का भी कोई सिस्टम नहीं बन पा रहा है और कांग्रेस अभी जो है अपना उतना मूव नहीं कर पा रही, आगे चल के यात्रा वात्रा करके जो भी कर पावे कर पावे। मुख्य मुकाबला तो यहाँ सपा और जो है भाजपा में ही होगा। लेकिन उसमें एक और पेच फंस रहा है। पेच ये फंस रहा है कि अभी तो स्वामी प्रसाद मौर्य वाली जो बात उठी थी,
वो अभी कहा सिया राम जी ने बताई वो रामचरित मानस में ढोर गवार सूद पशु नारी, वो अभी क्या पता ही उन्होंने।
हाँ,
तो ये बात जो है उस चौपाई है ढोर गवार शूद्र पशु नारी, ये क्या मुद्दा है दलितों के बीच में?
तो ये मुद्दा बहुत भारी है। लेकिन यदि अखिलेश इसके साथ खड़े रहेंगे तो
अच्छा,
मान लीजिए जैसे स्वामी प्रसाद मौर्य खड़े हैं, अगर अखिलेश जी भी उसमें जो है खड़े रहते हैं तो ये मुद्दा बन पाएगा, अन्यथा जो है ये मुद्दा बन नहीं पाएगा।
हम्म, आपका कहना है कि अगर अखिलेश यादव इस बात के लिए कहते हैं कि इस दोहे को, इस चौपाई को रामचरित मानस से निकालना चाहिए, तो दलित समुदाय अखिलेश की तरफ शिफ्ट।
अखिलेश की तरफ रहेगा, क्योंकि उन्होंने अभी प्रश्न आपने देखा होगा, लाइव देखा होगा कि उन्होंने कहा कि मैं शूद्र हूँ कि नहीं हूँ, और उन्होंने कर्ण का हवाला देते हुए कहा कि ये मामला आज का नहीं है, पाँच हज़ार साल का है।
हाँ, हम्म,
यदि उस मुद्दे पे ये कायम रहते हैं तो इनका जो है दलित साथ दे सकता है, अन्यथा वो कांग्रेस की तरफ जा सकता है, क्योंकि कांग्रेस जो है वो सबको लेके जो है चलती है।
हम्म, चलती है। इस लोकसभा चुनाव में क्या महसूस कर रहे हैं आप? इस लोकसभा चुनाव में दलितों का, चूंकि इलाका बहुत बड़ा दलितों का वोट बैंक है, बीजेपी के साथ कितने परसेंट जा सकता है, सपा के साथ कितना, बसपा के संग कितना, कांग्रेस के संग कितना?
दरअसल ऐसा है कि बीजेपी के साथ में तो लगभग साठ परसेंट दलित था।
था, आप कह रहे हैं था, वो क्यों कह रहे हैं था, क्यों कह रहे हैं आप?
हाँ, था था इसलिए कि दलितों ने जो है वास्तव में हुआ ये था कि जब एक बार सदन में अखिलेश यादव जी ने जो है एक मामला आया था दलितों के सिस्टम में कि इनको जो है एक प्रमोशन, आरक्षण में प्रमोशन वाला, तो उसको जब से उन्होंने जो है फाड़ दिया था तब से दलितों में नाराज़गी हो गई थी। उसी बीच में आ गया इलेक्शन और दलितों का फिर रुझान जो है भाजपा की तरफ हो गया। लेकिन अब भाजपा ये करना चाहती है कि दलित दलित रहे,
आपका कहना है कि बीजेपी ये करना चाहती है कि दलित सिर्फ दलित रहे,
दलित रहे और वो जो है कभी शीर्ष स्तर पे ना पहुँचे। तो इसलिए जो है दलितों में जो जागरूक हैं वो तो बिल्कुल कटे हुए हैं। जितने भी जागरूक दलित हैं वो तो जो है या तो कांग्रेस में या तो फिर जो है सपा में।
एक निजी क्षेत्र में आरक्षण का बड़ा मुद्दा है कि निजी, जिस तरह सरकार संपत्तियों को निजी क्षेत्र में भेज रही है, आरक्षण खत्म हो रहा है। क्या आरक्षण को लेकर दलितों में कोई बातचीत होती है?
नहीं, बिल्कुल बातचीत होती है और आरक्षण दलित भाई हम लोग विरोध करते हैं उस चीज़ का, सारे दलित जो पढ़े लिखे हैं वो विरोध करते हैं कि जो हमारा ये जो है निजीकरण कर रहे हैं आप, इसमें हमको आरक्षण नहीं मिलेगा। दो तीन मुद्दे ऐसे आ गए हैं। संहिता में एक धारा चौबीस होती है और धारा चौबीस का मतलब होता है कि आप जब अपनी ज़मीन पैमाइश करावें तो आप धारा चौबीस में जाइए।
हम्म, हाँ, हम्म,
तो होता उसमें यह है कि धारा चौबीस में जाने के लिए पहले एक हज़ार रुपया जमा करना पड़ता है।
हम्म,
अब एक हज़ार रुपया जब जमा करना पड़ता है तो लोग एक हज़ार रुपया पहले जमा करेंगे और फिर धारा चौबीस का जो है एप्लीकेशन एसडीएम को दायर करेंगे।
हम्म, दलित, दलित समुदाय,
हाँ, दलित समुदाय हो या कोई भी समुदाय हो, वो एक हज़ार रुपये जमा करेगा तभी जो है वो एसडीएम साहब के पास जाएगा।
हाँ, जमीन का
उसका परिणाम ये होता है कि कम से कम छः महीने एसडीएम साहब तो ऐसे लगा देते हैं, उसके बाद कानून को लिख के दे देते हैं कि यहाँ ऐसी परिस्थितियाँ नहीं है कि यहाँ नापा जा सके। यदि ये पैसा नपाई करने के बाद
वापस हो जाए,
नहीं, नपाई करने के बाद वो लें,
लिया जाए।
नपाई करने के बाद लेने का लेना है,
अगर नपाई करने के बाद लें और उनको जो है वो दे दें दखलनामा जिसको कहते हैं, दखलनामा दें, इधर पैसा ले लें।
सही बात है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन एक मुद्दा और सेंसिटिव है, अभी सरकार ने फैसला लिया है कि दलितों को अपनी ज़मीन बेचने का राइट दे दिया गया, अधिकार दे दिया गया है। ये दलितों के हित में नुकसान में है?
नुकसान में नुकसान में है।
ये बहुत नुकसान में, ये दलित नहीं भी देंगे तो भी जो पूरा वो बिल्डर्स हैं, जो प्राइवेट बिल्डर, वो छीन लेंगे, छीन लेंगे।
नुकसान है।
अरे अभी मैं बता रहा हूँ, मैक्स सिटी यहाँ कल्ली की बात मैं बता रहा हूँ, यहाँ चारों तरफ घेर लिया और दसियों बीघा ज़मीन वहाँ पे पड़ी हुई है, दलितों की ही है खास करके, और उसमें रास्ता नहीं है, वो बात खत्म हो गई।
तो ये आपको लगता है कि ये जो फैसला किया गया ये कुछ बड़े बिल्डरों को लिए कारण किया गया?
बड़े बिल्डरों के लिए किया गया है, क्यों कि जब हमारी सरकार के पास आवास विकास है, पहले से एक संस्था काम कर रही है कि नहीं कर रही है आवास विकास, तो सरकारी संस्था जब हमारे पास है, विकास प्राधिकरण है और भी संस्थाएं जो काम कर रही हैं, ज़मीन लेके डेवलपर का काम कर रही हैं, तो प्राइवेट को क्यों ला रहे हैं ये?
हाँ हाँ, किसी तो आपको लगता है कि उनका कहना है कि दलितों को अपनी ज़मीन कभी परेशानी बेचनी होती थी तो ये कानून से उन्हें परेशानी बहुत होती थी।
और ये पैसा नहीं दे रहे हैं। परेशानी वास्तव में ज़रूर होती थी, लेकिन जो लोग परेशानी में होते थे उनके लिए एक नियम बना है कि आप सर्टिफिकेट दीजिए कि हमको इतनी बीमारी है और ये सब करवा करवाने के बाद आपको परमिशन मिल तो जाती थी। कहाँ ऐसी दिक्कत थी?
तो इस ज़मीन को आपको कहना है कि जो ताकतवर लोग हैं वो लोग ले लेंगे।
बिल्कुल ले लेंगे।
ज़मीन की हकीकत देखने में आया था आज राजधानी लखनऊ से 30 किलोमीटर दूर इस गांव में, और देखकर मैं हैरान हूँ, भौचक्का हूँ कि सरकार की योजनाएं कागजों पर हैं, हकीकत में नहीं हैं। एक एक जगह पे परेशानी है, गंदगी है, हैंडपंप खराब पड़े हैं, हर घर नल योजना में कहीं पानी नहीं है, टोटी नहीं है, पाइप नहीं है, टंकी नहीं बनी है, तमाम सिलेंडर मिले हैं तो वो भरवा नहीं पा रहे हैं। और फिर दलितों में एक चेतना का, एक अद्भुत चेतना का विकास हो रहा है। वो कह रहे हैं कि रामचरितमानस में जो चौपाई है वो चौपाई निकालनी चाहिए। मैं जो कहता था पहले अपनी बातचीत में भी कहता था, ये एक बड़ा मुद्दा बन रहा है, पॉलिटिकल मुद्दा बन रहा है। 2024 का चुनाव में मोटा मोटा एक साल बचा है और लोग कह रहे हैं कि इस बार कुछ बदलाव होगा। दलित जागरूक हो गया है। अगर आप सोच रहे हैं कि आप केवल राशन देकर उसकी बात मनवा लेंगे, उसका वोट हासिल कर लेंगे, तो हजूर अब गंगा में पानी बहुत बह गया है। जमीन स्तर पे आके काम करिए, दलितों की नाराजगी दूर करिए, उनको अपने साथ जोड़िए। और बड़ी बात यह कि जिस मुद्दे को लेकर संसद में घमासान मचा हुआ है उसको गांव के लोग जानते नहीं है कि अडानी कौन है। तो काहे हंगामा मच रहे हैं? जो विरोध करना है संसद चलाइए, गरीबों के हक की बात करिए। और मैं इस तरह उत्तर प्रदेश के अलग अलग जिलों से आपको रिपोर्ट दिखाता रहूँगा। अपनी राय जरूर अवगत कराइएगा, अपनी राय से बताइएगा मुद्दा क्या है, क्या होना चाहिए दलितों के लिए, आप क्या सोचते हैं, क्या विचार हैं, जरूर बताइएगा। शुक्रिया।